हलो फ्रेंज अगर आप भी पिटूनिया की लंबे समय तक फ्लावरिंग चाते हैं तो अब आप इन्हें सेमी शेड में रख दीजे अगर आपने हैंगिंग्स में लगा रखे हैं तो हैंगिंग्स को आप नीचे रख दीजे क्योंकि अब यह पूरे दिन की दूप को बरदाश नहीं कर पाएंगे यह विंटर के प्लांट से तो यह गर्मी को बरदाश नहीं कर पाते हैं रेगुलर इनकी डेड हेडिंग करते रहें मतलब भी जो पुराने फ्लार्ज है उन्हें हटाते रहें इसकी मिट्टी को मॉइस्ट रखें और एकदम लाइट सा लिक्विड फैटलाइजर दे सकते हैं यह हेल्दी रहें, पोशन मिलता रहें और फ्लावरिंग करते रहें फैटलाइजर आप इसे काफी लाइट साही दें हेवी फैटलाइजर बिल्कुल भी ना दें ओके फ्रेंज बाई